हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मैं नबील है। iOS 17.6 ये वाला जो update है ये स्टेबल अपडेट्स में लेटेस्ट update है। आप में से बहुत लोगों ने किया होगा, बहुत लोग इंतजार कर रहे होंगे कि मैं अपना रिव्यू जो है आपके सामने पेश करूं, तो इसलिए मैं आज आपके लिए iOS 17.6 का रिव्यू वीडियो लेके आया हूं। ये जो update था हमारा वो एक जीबी के आसपास का update था, बहुत ज्यादा बड़ा भी update नहीं था, बहुत छोटा भी update नहीं था और इसमें बहुत ज्यादा नए फीचर्स भी जो है नहीं थे। बहुत ही बेसिक से फीचर्स आपको यहाँ पे नए जो देखने मिले थे वो यहाँ पे मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ। लेकिन यहाँ पे इस update का परफॉर्मेंस कैसा है, इस update में battery life कैसी है, ओवरऑल ऐप्स कैसे चल रहे हैं, नेटवर्क Storage वगैरह सारी चीजें कैसे काम कर रही है, Heating इशू है या नहीं, ये सारी चीजें आज इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं। तो शुरुआत करते हैं यहाँ पे Battery से, क्योंकि Battery यहाँ पे देख सकते हैं आप मेरी 9% पे आ चुकी है। iPhone 15 है ये मेरा, जिसमें मैं इसको इस्तेमाल कर रहा था। इसको मैंने कुछ दिन तक अपना प्राइमरी फोन बनाया जब से ये update आया है और उसके बाद से मैंने इसको टेस्ट किया। तो update कब आया था? Update आया था 30 जुलाई को, यानी कि ट्यूसडे को। और जब मैं वीडियो बना रहा हूं तब है सैटरडे, तो यानी कि मैंने इसको वेंसडे, थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे 4 दिन प्रॉपरली इस्तेमाल किया है एज my primary device. तो यहाँ पे जो battery life इसमें निकली है वो बहुत ही अच्छी निकल के आई है, सरप्राइजिंगली बहुत ही अच्छी। iOS 18 पे मेरे iPhone 15 pro max को मैं चला रहा हूँ और उसके मुकाबले यहाँ पे बहुत ही बेहतर आपको battery life देखने मिलेगी। यहाँ पे मैंने इसको रात में जो है चार्ज किया था 100% पे, कौन सी रात में, तो यहाँ पे फ्राइडे की रात में, जैसे फ्राइडे लगता है रात के 12 बजे होते हैं, मैंने वहां पे इसको चार्जिंग पे से हटा दिया बारह बज के एक मिनट पे 100% चार्ज किया था। और सुबह मैंने जब इसको चेक किया आठ बज के तीन मिनट पे, तो आइडल Battery ड्रेन जो है बिल्कुल जीरो था। यहाँ पे देख सकते हैं आप Battery यूजेज भी, और ये 0% के अंदर भी या जो भी 0.5% वगैरह यूज हुआ होगा इसलिए जीरो दिखा रहा होगा, उसमें home screen, lock screen, find my वगैरह ने जो Battery कंज्यूम किया उतना ही। तो काफी स्टेबल है ये आइडल Battery ड्रेन के मामले में। अब यहाँ पे चलते हैं सेटिंग्स के अंदर, फिर जाते हैं हम यहाँ पे Battery में। बैटरी हेल्थ देखते हैं सबसे पहले, तो ये 100% है और यहाँ पे इस हिसाब से मैं आपको काफी अच्छे तरीके से बता भी सकता हूँ कि यहाँ पे ये फोन जो है कितनी battery life निकाल के दे रहा है, क्योंकि बैटरी हेल्थ कम हो जाती है तो battery life भी फोन की थोड़ी कम हो जाती है, ऑब्वियस सी बात है। लास्ट 9 डेज पे चलते हैं, यहाँ पे फ्राइडे का पहले हम स्क्रीन ऑन टाइम देख लेते हैं। तो यहाँ पे फ्राइडे पे मैंने क्लिक किया है और यहाँ पे देख सकते हैं 3 घंटा 1 मिनट का इसने स्क्रीन ऑन टाइम मुझे फ्राइडे को दिया है विथ ऑल these activities. ये जो देख रहे हैं आप यहाँ पे ये सारा मैंने कुछ इस्तेमाल किया। और सैटरडे को मैंने अगेन इसको 3 घंटा 27 मिनट इस्तेमाल किया। तो यहाँ पे ये 3 घंटे और ये 3.5 घंटे, 6.5 घंटे का screen on time with iPhone 15, ये फिनोमिनल है। और वो भी ऐसे नहीं कि एक दिन में मैंने इसको इस्तेमाल कर लिया पूरा, मैंने इसको फ्राइडे की रात से लेके सैटरडे की रात जो लगी थी, मतलब आज की रात 12 बजे और फिर आज का पूरा दिन, तो ये 24 घंटे हो गए और फिर 12 घंटे हो गए, यानी कि 36 आवर्स हो गए। और वो 12 घंटे के बाद और जो है 1 2 3, 36 के ऊपर और 3 और पौने चार, यानी कि आप समझ लीजिए 40 घंटे जो है मैंने इसको इस्तेमाल किया है with six and half hours of screen active time, जो कि फिनोमिनल है, मेरे हिसाब से बहुत ही आउटस्टैंडिंग है। यही सेम battery life मुझे मिलती थी मेरे iPhone 15 pro max पे, तो सोचिए iPhone 15 में इतनी अच्छी battery life मिल रही है तो 17.6 पे 15 pro max वगैरह पे और अच्छी battery life आपको देखने मिलेगी। लेकिन मेरा 15 pro max जो है ये iOS 18 पे मैं चला रहा हूँ, जिसकी वजह से यहाँ पे battery life बहुत ही ज्यादा सफर कर रही है। 3 घंटे का स्क्रीन एक्टिव टाइम मुझे मिल रहा है सेम ड्यूरेशन के लिए। इनफैक्ट मेरा जो 15 pro max है वो अगले दिन शाम में, यानी कि 24 घंटे होने का जो अगले दिन होता है उसमें शाम तक चलता भी नहीं जब तक मैं वीडियो बनाता हूँ, बहुत मुश्किल होता है हमको उतना खींचने के लिए। लेकिन ये फोन चल गया और मैंने इसमें बिल्कुल भी कोई भी लो पावर मोड का इस्तेमाल नहीं किया। यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट 24 आवर्स का भी आपके सामने डेटा मौजूद है। और यहाँ पे लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स पे क्लिक करके स्क्रीन ऑन टाइम नहीं देखना होता है, इस तरीके से जाइए और इंडिविजुअल डे का चूज कीजिए, तब आपको स्क्रीन एक्टिव टाइम मिल जाएगा। और इसलिए मैं रात के बारह बजे से मेजर करना शुरू करता हूँ। चलिए अब इसमें जो है आप अगर सेटिस्फाइड हो गए Battery के मामले में, तो अगली चीज जो आपको कंसर्न कर सकती है वो होती है Heating. और यहाँ पे यही वजह है कि एप्पल ने बहुत अच्छे से इस पे Heating कंट्रोल किया है इस वाले update में, और आपका फोन जो हीट नहीं होना चाहिए अगर आपने अच्छे से ऑप्टिमाइज किया है, हमारे वीडियोस वगैरह देखे तो Heating का कोई भी इशू नहीं है। हमारे यहाँ पे जो अभी टेम्परेचर है करंटली वो 27 डिग्री सेल्सियस है, तो ऑन द कूलर साइड ही है समझ लीजिए। फिर भी अगर देखा जाए iOS 18 वगैरह के कंपैरिजन में तो हीट यहाँ पे जो है ना के बराबर ही है और Heating इशू आपके फोन में नहीं आना चाहिए, एक्सेप्ट कि आप कोई गेम पबजी वगैरह खेलते हो तब तो हीट होगा फोन, लेकिन general day to day use में Heating इशू नहीं है, जिसकी वजह से यहाँ पे Battery life भी बहुत अच्छी निकाल के दे रहा है ये फोन। अब बात करते हैं यहाँ पे दोस्तों Storage के बारे में। तो यहाँ पे Storage में सेटिंग्स जनरल और यहाँ पे iPhone Storage में चलते हैं। अब यहाँ पे क्योंकि मैंने इसको एज अ प्राइमरी डिवाइस इस्तेमाल किया था तो यहाँ पे जो सिस्टम डेटा है वो भी चेक कर लेते हैं। तो इस वाले फोन में system data on the higher side है when compare to iPhone 15 pro max. यहाँ पे देख सकते हैं एट पॉइंट थ्री थ्री जीबी है, उसमें वन पॉइंट जीरो सेवन जीबी रहता है। वो तो पूछते भी ऐसा क्यों है, अलग अलग क्यों है, क्योंकि यहाँ पे लिखा है this value will fluctuate according to system needs. जितना आप इस्तेमाल करते हैं फोन को उसके हिसाब से ही वैल्यू कम ज्यादा होती है। अभी एट पॉइंट थ्री थ्री जीबी है, कल हो सकता है दस जीबी हो, परसों हो सकता है पांच जीबी हो, तो उसके बारे में फिक्र करने की जरूरत नहीं है। बाकी Storage का कोई इसमें बग इस वाले update में नहीं है और सारी चीजें यहाँ पे Storage के मामले में प्रॉपर्ली काम कर रही है। Network performance कैसा रहा इस update का, तो बहुत ही फैंटास्टिक, कोई मुझे इसमें इशू नहीं आया। Mobile data, Bluetooth, WiFi, AirDrop, hotspot सारी चीजें मैंने इस्तेमाल करके देखा। हॉटस्पॉट ज्यादा नहीं बट फिर भी टेस्ट करने के लिए हम करते हैं, लेकिन बाकी चीजें तो क्योंकि मैंने इसको प्राइमरी फोन बनाया था, इसमें ही मेरा मेन सिम कार्ड डाला था, तो यहाँ पे जो है मैंने इसको प्रॉपर्ली यूज किया है और मुझे नेटवर्क रिलेटेड कोई भी इसमें शिकायत नहीं आई, तो होपफुली आपको भी नहीं आएगी। App crashing क्या है इसके अंदर इस वाले update में, तो नहीं, इसमें कोई भी App crashing वगैरह नहीं है। देखिए मैंने व्हाट्सएप भी इसके अंदर जो है मेरा इंस्टॉल करके रखा हुआ है, सारी चीजें मैंने प्रॉपर्ली टेस्ट की, सिर्फ ऐसे नहीं कि बताने के लिए कि इसको मैंने सिम कार्ड डाल दिया और यूज करना शुरू कर दिया, ऐसा नहीं है। Instagram वगैरह भी आप देखेंगे तो सारी चीजें जो है हमारी प्रॉपर्ली यहाँ पे काम कर रही है और इसके अंदर App crashing नहीं है। गूगल पे भी मैंने जो है यहाँ पे सेटअप किया है ताकि पेमेंट्स वगैरह करके देखो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ही स्टेबल update है ये। अब एक सवाल सबको रहता है कि Green screen issue क्या आ सकता है, तो देखिए ये फोन मैंने जैसे आपको बताया Green screen issue जो है किसी भी update में आ सकता है, चाहे वो iOS 18 का बेटा वर्जन हो, चाहे वो iOS 17 का स्टेबल वर्जन हो। ये फोन देख रहे हैं आप, ये 14 pro max है, Green screen issue इसमें आया है, तो बिल्कुल कोई भी फोन है उसके अंदर Green screen issue आ सकता है, लेकिन आपका फोन अगर वारंटी में है तो फिर डरने की बात नहीं है। और एक सजेशन भी आपको देना चाहूंगा कि फोन जब update पे आप लगाए तो उस टाइम पे चार्जिंग जो है वो स्टॉप कर दीजिए, अच्छे से चार्ज कर लीजिए, फिर उसके बाद update पे लगाइए। कई बार जो है उस केस में चार्जिंग लगाकर update करने पे भी फोन में Green screen issue आता है। हालांकि एप्पल ऐसा कुछ बोलता नहीं है, लेकिन लोगों के एक्सपीरियंस से मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसा हो सकता है। सारी चीजें हमने कवर कर ली दोस्तों इस रिव्यू के अंदर iOS 17.6 की, और यहाँ पे कोई मुझे मेजर बग्स वगैरह भी नजर नहीं आए। तो यहाँ पे सीधे मुद्दे की बात पे आते कि आपको iOS 17.6 पे update करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो मेरे हिसाब से आपको कर लेना चाहिए। 17.5.1 भी एक अच्छा update था और उसके बाद 17.6 भी एप्पल ने बहुत टाइम लगा के निकाला, लेकिन ये भी काफी एक स्टेबल update है और मेरी तरफ से ग्रीन सिग्नल है, आप कर सकते हैं। अभी तक कोई इसमें कोई शिकायत आ नहीं रही है और पब्लिक ने भी कोई शिकायत यहाँ पे रिपोर्ट नहीं की है। मैंने पर्सनली यूज करके देखा जानबूझकर, हालांकि वो डिफिकल्ट हो जाता है कि iOS 18 भी मैं चला रहा हूँ मैं अपने एक फोन पे जो कि मेरा 15 pro max है, उसको भी टेस्ट कर रहा हूँ और फिर यहाँ पे मैंने iPhone 15 भी सेटअप करके रखा है जिसके अंदर मैं iOS 17.6 चला के टेस्ट कर, थोड़ा डिफिकल्ट होता है और मैं खुद टेस्ट करना चाहता हूँ, टीम से भी करवा सकता हूँ, लेकिन एक अपनी जो खुद का टच होता है, खुद की बात होती है, वो अलग होती है जिससे आप लोग ज्यादा रिलेट कर पाते हो, इसलिए मैंने इसको खुद अच्छे से टेस्ट किया और मेरे हिसाब से बहुत अच्छा update है। आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा 17.6 का अगर आपने update किया है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आप करने वाले हैं, नहीं करने वाले, जो भी आप सोचते हैं मुझे लिख के बता सकते हो। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपका आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.